गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। आज की ऑनलाइन कक्षा में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, हिंदी की पिछली कक्षा में हमने पाठ तेरह पोंगल पढ़ा। हमने पाठ में आए शब्दार्थ और कठिन शब्दों के बारे में भी जाना। बच्चों, आज हम पाठ का सार समझते हैं। पाठ का सार। दक्षिण भारत में पोंगल और उत्तर भारत में मकर संक्रांति दोनों त्योहार कृषि से संबंधित हैं। ये दोनों जनवरी महीने में मनाए जाते हैं। दक्षिण भारत में नया चावल घर में आने की खुशी में पोंगल त्योहार मनाया जाता है। पहले दिन भोगी पोंगल के अवसर पर वर्षा के देवता इंद्र की, दूसरे दिन सूर्य पोंगल पर सूर्य देवता की, तीसरे दिन मट्टू पोंगल में पशुओं की पूजा की जाती है। चौथे दिन मीठा पोंगल पर बहनें भाइयों को तिलक लगाकर उनके मंगल की कामना करती हैं। पोंगल के अवसर पर गीत संगीत और सामूहिक भोज का आयोजन होता है। बच्चों, अब हम पाठ में दिए गए प्रश्नों के उत्तर समझते हैं। प्रश्न एक है, पोंगल के पहले दिन क्या किया जाता है? उत्तर, पोंगल के पहले दिन घरों की साफ सफाई करके उन्हें सजाया जाता है और गीत संगीत का आयोजन किया जाता है। एक बार दोबारा देखो बच्चों, पोंगल के पहले दिन घरों की साफ सफाई करके उन्हें सजाया जाता है और गीत संगीत का आयोजन किया जाता है। प्रश्न दो, भोगी पोंगल के दिन किसकी पूजा की जाती है? उत्तर, भोगी पोंगल के दिन इंद्र देवता की पूजा की जाती है। उत्तर दो दोबारा देखो बच्चों। भोगी पोंगल के दिन इंद्र देवता की पूजा की जाती है। प्रश्न तीन, इंद्र देवता की पूजा क्यों की जाती है? उत्तर, फ़सलों के लिए वर्षा की आवश्यकता होती है। इंद्र वर्षा के देवता हैं, इसलिए इंद्र देवता की पूजा वर्षा के लिए की जाती है। उत्तर तीन दोबारा देखो बच्चों। फ़सलों के लिए वर्षा की आवश्यकता होती है। इंद्र वर्षा के देवता हैं, इसलिए इंद्र देवता की पूजा वर्षा के लिए की जाती है। प्रश्न चार, सूर्य पोंगल कब और कैसे मनाया जाता है? उत्तर, सूर्य पोंगल पोंगल के दूसरे दिन मनाया जाता है। इस दिन दूध, घी, गुड़ तथा चावल का व्यंजन बनाकर सूर्य को भोग लगाकर उनकी पूजा की जाती है। उत्तर चार एक बार दोबारा देखो बच्चों। सूर्य पोंगल पोंगल के दूसरे दिन मनाया जाता है। इस दिन दूध, घी, गुड़ तथा चावल का व्यंजन बनाकर सूर्य को भोग लगाकर उनकी पूजा की जाती है। प्रश्न पाँच, मीठा पोंगल के दिन बहनें क्या करती हैं? उत्तर, मीठा पोंगल के दिन बहनें भाइयों को तिलक लगाती हैं और उनके मंगल की कामना करती हैं। उत्तर पाँच दोबारा देखिए बच्चों। मीठा पोंगल के दिन बहनें भाइयों को तिलक लगाती हैं और उनके मंगल की कामना करती हैं।
बच्चों, अब हम पाठ का अभ्यास करते हैं। प्रश्न दो है, नीचे दिए प्रश्नों के सही उत्तर पर सही का चिन्ह लगाइए। बच्चों, हमें यहाँ तीन वाक्य दिए गए हैं और प्रत्येक वाक्य के तीन विकल्प दिए गए हैं। हमें प्रत्येक प्रश्न के सही विकल्प को चुनना है और उस पर सही का चिन्ह लगाना है। क भाग है, पोंगल का त्योहार कितने दिनों तक मनाया जाता है? हमारे विकल्प हैं एक, दो या फिर चार। बच्चों, इसका सही उत्तर है चार। पोंगल का त्योहार चार दिनों तक मनाया जाता है। ख भाग, मट्टू पोंगल के दिन विशेष रूप से किन्हें सजाया जाता है? हमारे विकल्प हैं मूर्तियों को, पशुओं को, भाइयों को। बच्चों, इसका सही उत्तर है पशुओं को। मट्टू पोंगल के दिन विशेष रूप से पशुओं को सजाया जाता है। ग भाग, ऊष्मा एवं ऊर्जा का वाहक कौन है? हमारे विकल्प हैं इंद्र, सूर्य, पशु। बच्चों, इसका सही उत्तर है सूर्य। ऊष्मा एवं ऊर्जा का वाहक सूर्य है। बच्चों, अब हम अभ्यास का प्रश्न तीन समझते हैं। प्रश्न तीन है, सही मिलान कीजिए। बच्चों, हमें यहाँ दो कॉलम दिए गए हैं, कॉलम क और कॉलम ख। हमें कॉलम क को कॉलम ख से मिलाना है। कॉलम क का पहला भाग है मकर संक्रांति। बच्चों, अगर हम इसे कॉलम ख के वाक्यांशों से मिलाएं तो सही उत्तर होगा मकर संक्रांति का त्योहार उत्तर भारत में मनाया जाता है। कॉलम क का दूसरा भाग है पोंगल। इसका सही उत्तर है पोंगल दक्षिण भारत में मनाया जाता है।
तीसरा है सूर्य पोंगल। बच्चों, इसका सही मिलान होगा सूर्य पोंगल में सूर्य की पूजा की जाती है। चौथा भाग, मीठा पोंगल। बच्चों, इसका सही मिलान है मीठा पोंगल के दिन बहनें भाइयों को तिलक लगाती हैं। पांचवा भाग, मट्टू पोंगल। इसका सही मिलान है मट्टू पोंगल में पशुओं की पूजा की जाती है। बच्चों, अब हम भाषा ज्ञान का प्रश्न दो समझते हैं। प्रश्न है, बहुवचन शब्दों से वाक्य पूरे कीजिए। बच्चों, हमें यहाँ चार वाक्य दिए गए हैं और प्रत्येक वाक्य के अंत में एक शब्द दिया गया है। हमें उस शब्द का बहुवचन रूप बनाना है और इन वाक्यों को पूरा करना है। क भाग है, फसल के पकने का कई डैश इंतजार करना पड़ता है। हमारा शब्द है महीना। हमें महीना शब्द के बहुवचन से इस वाक्य को पूरा करना है। तो इसका उत्तर बनेगा, फसल के पकने का कई महीने इंतजार करना पड़ता है। ख भाग, भारत में अनेक देवी डैश को पूजा जाता है। हमें शब्द यहाँ दिया गया है देवता। तो बच्चों, इसका सही उत्तर बनेगा, भारत में अनेक देवी देवताओं को पूजा जाता है। ग भाग, मट्टू पोंगल के दिन डैश को विशेष रूप से सजाया जाता है। यहाँ हमें शब्द दिया गया है पशु। हमें पशु का बहुवचन बनाना है और इस वाक्य को पूरा करना है। तो इसका सही उत्तर है, मट्टू पोंगल के दिन पशुओं को विशेष रूप से सजाया जाता है। घ भाग, डैश भाइयों के लिए मंगल की कामना करती हैं। शब्द है बच्चों बहन। तो इसका उत्तर होगा, बहनें भाइयों के लिए मंगल की कामना करती हैं।